Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो चलिए थोड़ा सा कुछ चीज़ें, आज तो संडे है तो कुछ चीज़ें मैं अच्छे से समझा देता हूँ। और देखिए क्लासेस एकदम अच्छे से कराई जा रही हैं, डेली इसी चैनल पे क्लासेस चल रही हैं। अभी मैं फिजिक्स पे ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ क्योंकि फिजिक्स काफ़ी स्टूडेंट का कहते हैं कि फिजिक्स से क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो पाते, तो फिजिक्स में भी क्वेश्चन सॉल्व होंगे हंड्रेड परसेंट। तो आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे time table. काफ़ी स्टूडेंट कह रहे हैं कि पढ़ाई थोड़ा सा ठंडी है ना, तो पढ़ाई हो नहीं पा रही है। देखिए थोड़ा सा आपको बूस्ट करते हैं और आप इनको फॉलो कर सकते हैं अच्छे से। अगर आप तैयारी कर रहे हैं, Bsc Nursing की तैयारी कर रहे हैं 2024 में कि गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाए। काफ़ी स्टूडेंट ये भी पूछ रहे हैं कि कैसे गवर्नमेंट कॉलेज 2024 में मिलेंगे और कैसे क्या चीज़ पढ़ा जाए। तो मैं जैसे जैसे बता रहा हूँ वैसे वैसे पढ़ाई करते रहें। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं, ये, ये जो मैं दिखा रहा हूँ, एक वीडियो इसकी बन चुकी है कि फाइव मंथ में आप कैसे फॉलो करें। और देखिए फाइव मंथ आपके पास बचा ही है, ये दिसंबर तो जाने ही वाला है, न्यू ईयर आने वाला है। न्यू ईयर में जनवरी, फरवरी, फिर मार्च, अप्रैल, अप्रैल में आपके एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएंगे। अप्रैल, फिर उसके बाद मई और जून में, फर्स्ट जून तक ही, फर्स्ट वीक जून में ही आपके पेपर हो जाएंगे, पक्का है जून में पेपर हो जाएंगे। तो फाइव मंथ आपके पास समय है। अब फाइव मंथ आपके पास फाइव मंथ है और चैप्टर काफ़ी पढ़ने हैं, फिजिक्स भी पढ़ना है, केमिस्ट्री भी पढ़ना है, बायोलॉजी भी पढ़ना है, फिर उसके बाद नर्सिंग एप्टीट्यूड पढ़ना है, जीके पढ़ना है, इंग्लिश पढ़ना है। तो काफ़ी चीज़ें पढ़नी है। तो पढ़ने का एक टाइम फिक्स होना चाहिए, किस टाइम हमको कितना पढ़ना है, ये टाइम आप फॉलो कर सकते हैं। देखिए टाइम आप अपने अकॉर्डिंग बना लीजिए, शेड्यूल ज़रूर बना के पढ़िए। ऐसे नहीं कि रैंडम ही जिस दिन मन कर रहा आप पढ़ रहे हैं, जिस दिन मन नहीं कर रहा उस दिन टहल रहे हैं, घूम रहे हैं, उस दिन किताब ही नहीं छू रहे हैं, तो ऐसे नहीं होगा। रेगुलरिटी फर्स्ट पे रेगुलरिटी मेंटेन होनी चाहिए। रेगुलरिटी मीन्स आप डेली क्लासेस डेली आपको पढ़नी पड़ेंगी, डेली क्लास अटेंड करना पड़ेगा। किसी चीज़ को अचीव करने के लिए डेली उसके पीछे लगना पड़ता है। तो उसी अकॉर्डिंग देखिए time table आप अपना बना लीजिए। देखिए कम समय में ज़्यादा कैसे पढ़ें, how to study more in less time, कम समय में स्टडी ज़्यादा कैसे करेंगे, ये अगर तभी हो पाएगा जब आप टाइम, अपना टाइम फिक्स कर लेंगे, किस टाइम में हमें खाना है, किस टाइम में सोना है, किस टाइम में पढ़ना है, किस टाइम में टहलना है। तो ये सब चीज़ें एकदम डिसाइड होनी चाहिए। जैसे देखिए मैं अपने खुद की एक्सपीरियंस पे और अदर स्टूडेंट का देखते हुए ये आपको time table सेट कर रहा हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर लीजिए। यही टाइम नहीं कि आप, अगर आपको अच्छा लग रहा है तो यही टाइम आप नोट कर लीजिए। अगर आप थोड़ा सा इधर उधर कुछ मान लीजिए जिस टाइम मैं बता रहा हूँ आप उस टाइम बिजी रहते हैं तो थोड़ा सा उस टाइम को, आ, आगे कर लीजिए या पीछे कर लीजिए, लेकिन हाँ जितना बताया जा रहा है उतना आपको पढ़ना ज़रूर पड़ेगा। जैसे देखिए इस समय ठंडी की बात हो रही है, इस समय ठंडी है, विंटर है, ठंड है, शाम जल्दी हो जाता है और सुबह भी लेट ही होता है, तो रात ज़्यादा बड़ी हो रही। तो हम लोग रात को मान के चल रहे हैं कि नाइट टाइम जो है, रात के जो टाइम है वो छः बजे, शाम को छः बजे से लेके सुबह छः बजे तक हम लोग मान के चल रहे हैं। तो अब देखिए, अब छः से छः आपके पास इसमें बारह घंटे हैं। अब इसमें बारह घंटे में सोने हैं और पढ़ने हैं और खाना खाने हैं, तीन काम इसमें करना है, सोना, पढ़ना, खाना खाना। तो ये बारह घंटे में, अब बारह घंटा में देखिए, बारह घंटे में सात घंटे तो वैसे सोने का निकाल दीजिए, सात घंटे सोने हैं। देखिए आप सभी आठ पी एम, मतलब आठ बजे के पहले तो आप लोग खाना खा ही लिए, खा खा ले रहे होंगे, हम भी खा लेते हैं आठ बजे के पहले, क्योंकि ठंडी टाइम है तो खाना जल्दी बन जाता है, जल्दी घर में सब खा लेते हैं खाना। तो ये चीज़ हो जाएगा। तो आठ बजे तक आप खाना खा लेते होंगे। आठ बजे के पहले आप जितना भी वर्क है वो फिनिश कर लीजिए, टहलने, घूमने, खाना खाने। फिर आठ बजे से आप पढ़ना शुरू कर दीजिए रात में, और ज़्यादा नहीं पढ़ना है, बस आपको दस बजे तक पढ़ना है। दस बजे तक आपको कंटिन्यू पढ़ना है, आठ से दो बजे तक। ये आप आठ से दो, ज़्यादा से अगर आपका मन करे, नहीं मन, पढ़ने में मन नहीं कर रहा तो आप वीडियो देख सकते हैं, वीडियो वीडियो के माध्यम से पढ़ सकते हैं, यूट्यूब पे, इसी चैनल पे पढ़ सकते हैं। तो आठ से दो आप भी यहाँ दो घंटा आप कवर करेंगे। अब बारह घंटे में से दो घंटा यहाँ कवर कर लिए, फिर उसके बाद आप सात घंटा सो लिए। अब देखिए कितने बजे जगना है, दस बजे अगर सो जा रहे हैं, दस बजे आप पढ़ाई अपना बंद कर दे रहे हैं तो साढ़े दस बजे तक आप सो जाएंगे। और देखिए जो भी स्टूडेंट पढ़ाई कर रहे हैं वो अपनी लाइट लैंप ज़रूर परचेज कर लें। अगर लैंप आपके पास नहीं है, लाइट नहीं है तो आप पढ़ नहीं पाएंगे। आप ये मत सोचिए कि बिजली आएगी तभी पढ़ेंगे। इन्वर्टर जिसके घर में लगा उनका तो सफिशियंट है, जिनके पास इन्वर्टर घर में नहीं है उनके पास लाइट लैंप होना चाहिए। लाइट लैंप की व्यवस्था ज़रूर करें, क्योंकि वो भी एक मोटिवेशन देता है, वो भी एक कहते नहीं मोटिवेशन या फिर एक कॉन्फिडेंस कह सकते हैं, या फिर एक एक्यूरेसी मतलब देता ही है। तो होना चाहिए, लैंप होना चाहिए। आप लाइट के चार्जिंग वाले लैंप आते हैं ना, वो खरीद लीजिए पढ़ने के लिए। अब देखिए दस तीस बजे तक, मतलब साढ़े दस बजे तक आप सो जाएंगे। साढ़े दस बजे के सोने के बाद आप मॉर्निंग में कितने बजे जगेंगे? मॉर्निंग में ठंडी है ना, आठ बजे नहीं जगना है। काफ़ी स्टूडेंट आठ आठ बजे जग रहे हैं। डेली मैं मैसेज कर रहा हूँ, डेली ग्रुप में मैसेज भी कर रहा हूँ, डेली वीडियो सुबह मॉर्निंग में छः बजे डाल रहा हूँ। अभी देखिए छः बजे नहीं डालूंगा क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट सो ही रहे हैं। तो देखिए मॉर्निंग में आप कितने बजे जगेंगे? फाइव फाइव ए एम पे जगेंगे। ये देखिए मॉर्निंग में आप कितने बजे जगेंगे? फाइव ए एम पे जगेंगे। तो पाँच बजे मॉर्निंग में आप जगेंगे और पढ़ाई कब तक? पाँच, ये देखिए पाँच बजे जग जाएंगे और पाँच दस से पढ़ना शुरू कर देंगे। दस मिनट बाद ही शुरू करेंगे, ये नहीं कि पढ़ने के बाद बीस तीस मिनट लग गए पढ़ने में। दस मिनट लीजिए, अपना रिकैप करिए और फिर उसके बाद पढ़ना शुरू कर दीजिए। और लगभग पाँच दस से सात बीस तक पढ़िए, मतलब दो घंटे समथिंग में आपकी पढ़ाई है मॉर्निंग वाली ना एक बहुत अच्छी पढ़ाई होगी। ये देखिए पाँच बजे से शुरू करिए, सात बजे तक, सात बजे तक करिए, पाँच दस से सात बीस, तो ये दो घंटे का स्लॉट हो गया। अब दो दो चार, चार घंटे चौबीस घंटे में हम लोग डिवाइड कर रहे हैं कितने घंटे पढ़ने हैं, चौबीस घंटे का शेड्यूल बता रहे हैं। तो ये आप फॉलो कर सकते हैं।
फिर यहाँ दो घंटे हो गए। फिर नेक्स्ट आप अपना उसमें फिर सात, साढ़े सात बजे आप बिस्तर छोड़ दीजिए, जो भी आपको करना है आप कुछ करिए अपना क्रियाकलाप जो भी करना है। फिर उसके बाद दस बजे से सुबह से फिर सब ये देखिए साढ़े सात से साढ़े आठ, साढ़े नौ, दो ढाई घंटे का इधर उधर अपना जो भी करना है करिए। और कम समय करना है तो करिए, जल्दी नौ बजे से अगर पढ़ना शुरू कर पा रहे हैं तो नौ बजे से करिए, नहीं दस बजे सुबह मॉर्निंग में तो शुरू कर दीजिए आप अपना। अगर नौ बजे कर रहे हैं तो वेरी गुड, अगर नौ बजे नहीं कर पा रहे हैं दस बजे से कर रहे हैं तो तब भी सही है। दस बजे से कंटिन्यू डेढ़ बजे तक। ये देखिए आप ये शेड्यूल, अगर काफ़ी स्टूडेंट इसी में पढ़ने भी जा रहे होंगे स्कूल में तो अपना अकॉर्डिंग सेट कर लेंगे, अपना मैनेज कर लेंगे, लेकिन टाइम वही रहेगा और कितने घंटे चौबीस में पढ़ने हैं वो अपने अकॉर्डिंग आप सेट कर लीजिए। अभी मैं बता रहा हूँ लास्ट में। तो ये देखिए दस बजे आप सुबह डेढ़ बजे तक आप दोपहर आफ्टरनून तक आप पढ़ते रहिए। ये दस बजे से साढ़े डेढ़ बजे तक आप पढ़ेंगे, देन थ्री आवर्स एक्यूरेट, तो तीन घंटे आपका ये कैलकुलेट हो जाएगा, समथिंग में तीन घंटे ये हो जाएंगे। और फिर उसके बाद अदर वर्क आप एक घंटे कर लेंगे जब डेढ़ बजे तक हो जाएगा। फिर उसके बाद ढाई बजे से आप चार तीस तक आप शाम तक पढ़ सकते हैं। तो यहाँ दो घंटा यहाँ पर भी कवर हो जाएगा। देखिए यहाँ डेढ़ बजे बंद कर देंगे, फिर उसके बाद आप ढाई बजे फिर रिकैप करिए। थोड़ा सा क्या करिए, जो बीच में टाइम मिलता है एक घंटे का टाइम मिलेगा उसमें आप टहल घूम सकते हैं, आ, या फिर कुछ और काम अपना कर सकते हैं या किसी से बात कर सकते हैं, ये मनोरंजन का टाइम हो जाएगा। फिर उसके बाद ढाई बजे से देखिए साढ़े चार बजे तक यहाँ पर, यहाँ से आप फिर शुरू कर देंगे पढ़ना। और टोटल आप जब ये टाइम को कैलकुलेट करेंगे दो दो चार चार तीन सात सात दो नौ, टोटल आपका नौ घंटे निकल के आएगा। अब फिर उसके बाद देखिए, फिर उसके बाद दो घंटे यहाँ पे आपको पढ़ने हैं। अभी तो ये कितने टाइम तक हुआ, ढाई से लेके साढ़े चार बजे तक। अब साढ़े चार बजे तक जब कंप्लीट हो जाएगा, फिर उसके बाद आप साढ़े चार से फिर वही आठ बजे तक इंतज़ार करिए, तब तक जो भी काम करना रहे। ये देखिए साढ़े चार बजे से आठ बजे तक आप अदर वर्क करिए, जो भी घर में काम करना है, जो भी अपना काम करना है वो आप अपना कर सकते हैं आराम से। तो आपको कितने शेड्यूल में पढ़ना है ये देख लीजिए। एक बार यहाँ पे पढ़े सो मॉर्निंग में, मॉर्निंग में दो घंटा पढ़ लिए, ये एक दो घंटे हो गए। फिर उसके बाद दो घंटे दस बजे से पढ़ लिए, फिर ये हो गया आपका दो दो चार घंटे हो गए, चार तीन सात घंटे ये हो गए, फिर उसके बाद दो घंटे ये हो गए। तो टोटल मिला के नौ घंटे आपको कवर करने हैं। अब इस नौ घंटे को आपको अपने अकॉर्डिंग भी मैनेज कर सकते हैं, जिस अकॉर्डिंग आपका शेड्यूल हो, जिस टाइम आप फ्री रहते हैं तो वो कर लीजिए। और बैठने की कैपेसिटी आप अपनी बढ़ाइए। देखिए बैठने की कैपेसिटी आपको बढ़ानी पड़ेगी। काफ़ी स्टूडेंट, एक स्टूडेंट से मेरी बात हुई थी तो उन्होंने, उनसे थोड़ी बात हुई तो क्वेश्चन भी पुटअप किए, कुछ मैं भी पूछा तो बोले कि मैं पूछा कि दिन में करते क्या, कह रहे हैं क्रिकेट थोड़ा खेल लेता हूँ। भाई अभी पाँच महीने क्रिकेट मत खेलिए। और क्रिकेट सबसे बर्बादी का सबसे एक बड़ा जरिया है, क्योंकि क्रिकेट में कोई सक्सेस मिलती नहीं, बर्बादी ही होती है। तो क्रिकेट से, क्रिकेट अगर जो स्टूडेंट खेलते हो वो अवॉइड करें।
और देखिए सही मॉर्निंग में एक चीज़ मैं बता रहा हूँ, जुनून होना चाहिए। मॉर्निंग में जो मैं टाइम बता रहा हूँ पाँच बजे जगने ना, काफ़ी स्टूडेंट चार बजे भी जग रहे हैं तो वो तो वेरी गुड है। और पाँच बजे अगर नहीं जग पा रहे हैं तो जगना शुरू कर दीजिए। फाइव पाँच बजे अगर जग रहे हैं मॉर्निंग पे तो सही सबसे सटीक पढ़ने का एक मैं बता दे रहा हूँ, ये भी आप फॉलो कर सकते हैं। मॉर्निंग में ओनली क्या करें ना, सेल्फ स्टडी करें। मॉर्निंग में यूट्यूब पे वीडियो ना देखें, मोबाइल बंद करके स्विच ऑफ करके रख दीजिए मोबाइल। पाँच से ये देखिए मॉर्निंग में, इसीलिए वीडियो अभी मैं नहीं डालूंगा मॉर्निंग में। मॉर्निंग में देखिए, मॉर्निंग में आप पाँच बजे से जब पढ़ेंगे ना, पाँच से सात पढ़ना है आपको, वो दो ढाई घंटे जो आप पढ़ेंगे ना, ओनली सेल्फ स्टडी करिए। आप नोट्स जो बनाए हैं उसको रिवाइज करिए, और जो बुक्स अगर हो आपके पास तो बुक्स पढ़िए या नोट्स पढ़िए या बुक्स पढ़िए, लेकिन वो दो ढाई घंटे जो आपको मॉर्निंग में पढ़ने हैं उसमें मोबाइल को आपको देखना ही नहीं है। तो वो आप सेल्फ स्टडी करेंगे और उसको याद करेंगे। जो भी आप नोट्स बनाए होंगे, जो बुक्स बनाए होंगे, physics, chemistry, biology, nursing aptitude, GK, GS, जो भी पढ़ना है मॉर्निंग में ओनली ये मान के चलिए दो से ढाई घंटे, दो से लेके ढाई घंटे आप क्या करेंगे, ओनली आप सेल्फ स्टडी पे ध्यान देंगे। ये एकदम नोट कर लीजिए, दिमाग एकदम खाली रहता, शांत रहता, उस समय एकदम जो भी पढ़ते हैं कंसंट्रेशन एकदम बेस्ट रहता और सब कुछ चीज़ें याद होती चली जाती हैं। फिर वीडियो कब देखना है, यूट्यूब की वीडियो कब देखना है, जब पढ़ने से ऊब जाएं, मतलब पढ़ने से थक जाएं, सेल्फ स्टडी से पढ़ जाएं, मन नहीं करना पढ़ने से, तब आप वीडियो देखेंगे, फिर उसमें मज़ा आएगा, कॉन्सेप्ट सीखेंगे तो पढ़ने का मन भी लगेगा। थकान हो गई है तो फिर आप फोकस करें वीडियो पे। और वीडियो देखने का मतलब हाथ में ना पेन होना चाहिए, पेन होना चाहिए, नहीं मूवी की तरह चला रहे हैं, अपना सोए हैं, मूवी चल रही है, मूवी की तरह वीडियो चल रही है, उसमें कुछ समझ में नहीं आ रहा। जब भी पढ़ें मेज अपना होना चाहिए, चेयर होना चाहिए। अगर चेयर और मेज नहीं है तो आप एक स्टडी टेबल आता है जो बेड वाला स्टडी टेबल होता है, छोटा सा, दो ढाई सौ का आता है, वो ले लीजिए, वो भी ले लीजिए, उस पर भी पढ़ने में खूब अच्छा लगता है। तो देखिए फिर उसके बाद नोट्स ज़रूर बनाएं, अपना पेन और नोट्स बुक लेके बैठें, कॉपी अपना साथ में होना चाहिए, लिख कर ज़रूर पढ़ें। ऐसा नहीं कि ऐसे ही देखते जा रहे हैं, पेन होना चाहिए, जब लिखते रहेंगे तो हाथ जो हैंड से लिखते हैं ना, वो भी हैंड भी याद करता है। ऐसा नहीं है कि हैंड लिखते हैं तो दिमाग डबल चलता है, तो ये चीज़ हो जाएगा। और देखिए कुछ फ्रेशर स्टूडेंट और रिपीटर स्टूडेंट के लिए अलग चीज़ें मैं बता दे रहा हूँ। जो रिपीटर स्टूडेंट, वो स्टूडेंट जो एक दो बार एंट्रेंस एग्जाम दे चुके हैं, और ऐसे स्टूडेंट जो न्यू हैं और फ्रेशर हैं, अभी पहली बार एंट्रेंस एग्जाम देने जा रहे हैं और तैयारी शुरू की हैं। तो देखिए रिपीटर स्टूडेंट के लिए नौ घंटे उनको भी पढ़ने हैं, नौ घंटे उनको भी पढ़ने हैं, कम से कम ज़्यादा से ज़्यादा नौ घंटे तो होने चाहिए और कम से कम सात आठ घंटे तो होने चाहिए। ये देखिए न्यू और फ्रेशर स्टूडेंट को क्या करना चाहिए, अभी जो एक दो महीना चल रहा है, अभी मार्च तक मैं टारगेट दिया हूँ, जनवरी फरवरी लास्ट तक दो मंथ अभी आपके पास हैं, तो छः घंटे नौ घंटे में से छः घंटे आप वीडियो देखें, क्योंकि वो पूरा कंप्लीट करें। जो प्लेलिस्ट अगर मेरे चैनल के थ्रू कर रहे हैं ना, और अगर कहीं से भी कर रहे हैं, तो अभी आप छः घंटे लगभग दस वीडियो आप कवर करें।
लगभग सिक्स आवर्स और तीन घंटे आप सेल्फ स्टडी के लिए दें। अगर बात किया जाए रिपीटर और ओल्ड स्टूडेंट के लिए तो चार घंटे वीडियो देख सकते हैं और वो सेल्फ स्टडी पाँच घंटे सेल्फ स्टडी कर सकते हैं, तो पाँच चार नौ घंटे हो जाएगा। रिपीटर स्टूडेंट का सिलेक्शन क्यों हो जाता है? क्योंकि वो एक दो बार एंट्रेंस एग्जाम दिए रहते हैं, तैयारी किए रहते हैं, फिर उसके बाद उनको सेल्फ स्टडी ज़्यादा करने की आवश्यकता होती है। और अगर आप इतना करते हैं तो देखिए, अगर आप इतना नहीं कर पाते हैं, मान लीजिए कम आपको सात घंटे ओनली पढ़ना है, तो सात घंटे को पाँच घंटे वीडियो में फ्रेशर स्टूडेंट लगा दें, पाँच घंटे और दो घंटे सेल्फ स्टडी के लिए, और रिपीटर स्टूडेंट तीन घंटे पढ़ें और चार घंटे सेल्फ स्टडी करें। अगर सात घंटे को डिवाइड करना है, अगर काफ़ी लगेगा कि नौ घंटे बहुत ज़्यादा बता दिए, तो सात घंटे को अपने अकॉर्डिंग ऐसे डिवाइड कर लीजिए और समय फिक्स कर लीजिए जितने समय मैं बताया हूँ। और पढ़ने के बीच इंजॉय, टहलने में बातचीत करना, अपना बातचीत कर सकते हैं कि जो पढ़ने के बीच जो गैप करेंगे उसमें आप इंजॉय के रूप में टहल सकते हैं, किसी से बात कर सकते हैं। और रेस्ट टाइम इतना ही होना चाहिए, पंद्रह से तीस मिनट ही होना चाहिए। मान लीजिए दो घंटा कंटिन्यू पढ़ें, अब दो घंटा गैप कर दिए तो इतना नहीं होना चाहिए। अगर कंटिन्यू पढ़ रहे हैं तो बीस से पंद्रह से तीस मिनट ज़्यादा से ज़्यादा गैप में। देखिए ये जितना टाइम शेड्यूल बताया गया है कि नौ आवर्स नौ घंटे आपको पढ़ना है, ये शुरू में थोड़ा बोरिंग लगेगा। शुरू में जब आप शुरू करेंगे ना तो थर्टी परसेंट फॉलो हो पाएगा, फिर उसके बाद पहले चार घंटे तीन घंटे ही पढ़ेंगे, फिर उसके बाद वो धीरे धीरे बढ़ता जाएगा, चालीस होगा, पचास होगा, फिर इंटरेस्ट जगेगा उसमें पढ़ाई में, फिर उसके बाद डायरेक्ट अस्सी परसेंट हो जाएगा और अस्सी को जब अस्सी और इंटरेस्ट होगा तो वो चेंज हो जाएगा, अपने आप हंड्रेड परसेंट फॉलो करने लगेंगे। हंड्रेड परसेंट ज़्यादातर स्टूडेंट कब फॉलो करेंगे? जब अप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा ना, तब हंड्रेड परसेंट अपने आप चलने लगता है, अपने आप हंड्रेड परसेंट चलने लग, लगेगा। जिस दिन आप अप्लीकेशन फॉर्म भर देंगे ना, उस दिन देखिए कैसे घोड़े की तरह आदमी चलता है, सब कुछ एकदम अच्छे से। ये समझिए कि अब टहलना घूमना एकदम बंद, सिर्फ सिर्फ पढ़ना। तो अभी से आप मान लीजिए लास्ट में जब अप्लीकेशन फॉर्म भर देंगे दस घंटा पढ़ेंगे, तो अभी सात आठ नौ घंटा तो पढ़िए ही ना, ताकि लास्ट में कुछ सोचना ना पड़े, सिलेक्शन आसानी से हो जाए। और लास्ट में उतना पढ़ देंगे, अभी पढ़े रहेंगे तो बहुत आगे निकल जाएंगे। ये दो सौ क्वेश्चन में एक सौ तीस क्वेश्चन चाहिए ना यूपी में, अटल बिहारी में एक सौ तीस क्वेश्चन, आप एक सौ पचास का टारगेट मान के चलिए, जितना बताया जा रहा है इतना कर दिए ना तो एक सौ साठ, एक सौ सत्तर, एक सौ पचास के ऊपर ही क्वेश्चन सही करेंगे। और पढ़ने के लिए कोई नहीं मना करेगा। मान लीजिए ये काफ़ी स्टूडेंट कहते हैं कि घर में काम रहता है, ये रहता है, वो रहता है, पढ़ने नौ घंटे कैसे निकाल पाएंगे? तो देखिए अगर घर पे हैं आप पढ़ाई कर रहे हैं तो पढ़ने के लिए कोई भी गार्जियन, मम्मी पापा, भाई कोई मना नहीं करता। और अगर वो मना भी कर रहे हैं तो जो कह रहे हैं वही करिए, तो ये चीज़ हो जाएगी। तो टोटल मैंने एक टाइम शेड्यूल एक बता दिया, नेक्स्ट वीडियो में कुछ और चीज़ें आपको शेयर कर देंगे। तो ये चीज़ आप फॉलो कर सकते हैं अच्छे से पढ़ाई करने के लिए। और हाँ, इतना ही था, आप देख लीजिए, आप बेस्ट तरीका आप अपने अकॉर्डिंग ढूंढ लीजिए। लेकिन मैं जो बताया हूँ, वीडियो देखने का टाइम कब है, मॉर्निंग में क्या पढ़ना है और फिर आप अपने अकॉर्डिंग टाइम शेड्यूल सेट कर लीजिए। और ये वाली वीडियो आप ज़रूर देखिएगा, ये वाली वीडियो अपलोड है पहले से, तो इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पिन कर देंगे, वो जाके आप देख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट वीडियो में फिर आप एंजॉय करें। डेली वीडियो आ ही रही है, डेली वीडियो कराई जा रही है। इस समय फिजिक्स पे ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ, वैसे तो सभी करा रहा हूँ लेकिन फिजिक्स ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ, क्योंकि फिजिक्स में भी इस बार क्वेश्चन गलत नहीं होने चाहिए किसी के। सब कुछ तो अच्छा हो रहा है लेकिन फिजिक्स में गड़बड़ कर रहे हैं। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। Thank you.